मैंने पिछले कल सरकार की तरफ से रेस्लर्स को नियोता दिया था बादचीत के लिए बहुत अच्छे बातावरण में सकारात्मक बादचीत बहुत संवेदन्शील मुद्दे पर हुई है और लगबग 6 गेंटे 40 बैठक में जिन मुद्दों पर चर्चा हुई उसमें जो आरोप लगाए गए है उन आरोपों की जांच पूरी करके 15 जून तक चारशिट दायर की जाए और रेस्लिंग फेडरेशन अफ इंडिया का चुनाव 30 जून तक किया जाए इंटर्नल कंप्लेंट कमेटी रेस्लिंग फेडरेशन की बनाई जाए और उसकी अध्यक्षता कोई महिला करे जब तक रेस्लिंग फेडरेशन अफ इंडिया के चुनाव नहीं होते तब तक आई यूए की अधॉक कमेटी पर दो कोचिस का नाम परस्तावित किया गया है उसका तक टेकनिकल भी उसमें दिखते हैं बहुत आती इसलिए सुझाव दिये गये हैं कि दो कोचिस को उसके ओपर रखा जाए उसका मेटी में और जब रेस्लिंग फेडरेशन अफ इंडिया के चुनाव हो वे एक अच्छी फेडरेशन के रूप में चले अच्छे पदादिकारी उसके चुनके आए उसके लिए खिलाडियों से राजशमारी हो निवर्तमान अध्यक्ष ब्रिजबुशन सिंग जिनके तीन टर्म पूरी हुई है वो और उनसे संबंदित लोग उसमें चुनकर ना आए इस तरह कि उनकी मांग थी जो महिला खिलाडियों को या बाकी खिलाडियों अवश्यक्ता और नुशार सेक्योरिटी उनको मिले जिन खिलाडियों के या अखाडों के या अकैडमीस के या कोचिस के खिलाफ मुकदमे हैं उन मुकदमों को वापिस लेने की मांग की है ताकि उस पर कोई कानून या पुलिस के कारवाई ना की जा सके और खिलाडियों ने कहा है कि वो चाहते हैं कि 15 जून तक चारशिट दायर हो और वो भी अपना कोई भी इस पर परदर्शन या उनसे जुड़े हुए कोई भी समर्थर के हैं वो भी कोई परदर्शन नहीं करेंगे और उन सब को भी इस बाचित से अवगत कराएंगे सरकार ने कितनी मांगे मानी हैं यह सारी बाते ही हमारी आमसहमती से हुई हैं उनके सुझावते कि यह करना चाहिए मांगें भी सुझाव भी आप इसको किसी रूप में लेना चाहें और सरकार ने बड़े खुले मन के साथ सभी विश्यों पर पहले पी अब भी गंबीरता से बाचीत भी की है और इन बातों पर क्योंकि अभी सभी प्लेयस ने भी और कोचिस भी जो आये थे अंके साथ जो बाकी सद़ से आये थे उन्हों ने बहूत पॉजिटिव बाचीत की है और व बहुत बड़ा मुद्धा प्रिपूशन के अरेस्ट का बनावा है सर। 15 जून तक चारशिट दार्ट जाजपूर करके चारशिट दार्ट करने की बात कही है।